नमस्ते, मैं हूं dr vishal purohit और आपका Kalpana Aesthetics की हेल्थ इंफॉर्मेशन सीरीज में स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहता हूं कि gynecomastia आप खुद से कैसे पता कर सकते हो। मेरे पास में कई सारे लोग आके ये सवाल ज़रूर पूछते हैं कि डॉक्टर आप एक बात बताओ कि कोई आदमी ये कैसे पता करे खुद से, अपने आप से कि उसको gynecomastia है कि नहीं। देखो, खुद से हंड्रेड परसेंट gynecomastia है कि नहीं पता करने का कोई तरीका नहीं है, हंड्रेड परसेंट नहीं पता पड़ सकता। अगर आपको लगता है कि आपका चेस्ट महिलाओं जैसा है, आपको स्तन ग्रंथि में बढ़ोतरी लग रही है, तो मेरा मानना है कि सबसे उचित तो ये रहेगा कि आप अपने सर्जन को दिखाओ। प्लास्टिक सर्जन आपको बिल्कुल सही राय देंगे और आपको सही बात समझ में आएगी। और अगर फिर भी आपके मन में आता है कि नहीं मेरे को किसी को नहीं दिखाना, खुद से जानना है, तो उसके लिए अल्ट्रासाउंड या एमआरआई ही बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट देगा आपको कि हंड्रेड परसेंट है कि नहीं है। देखो, स्तन ग्रंथि कोई बीमारी नहीं है, वो नॉर्मल टिश्यू है, वो ऑलरेडी मौजूद है, प्यूबर्टी के टाइम पे बड़ा हुआ था तो इसलिए अभी वो शरीर में दिखाई देता है। बीमारी नहीं है, समस्या है। आप खुद से आईने के सामने खड़े होकर ये पता कर सकते हो कि gynecomastia का ग्लैंड कितना बड़ा है। आप देखो, जैसे इनके अगर हम त्वचा से छुएं हाथ लगा करके कि ये क्या है, तो मांसपेशी भी है, त्वचा है, उसके नीचे फैट है, ग्लैंड है और सबसे नीचे मांसपेशी है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस मांसपेशी को टाइट कर देते हैं ताकि ये पकड़ में ना आए। आप दोनों हाथों को कमर पर रखो जैसे इन्होंने अपने रखा है, टाइट करो तो ये मसल टाइट हो गई। अब मैं जिस भी चीज को पकड़ के हिला रहा हूं वो त्वचा है और ग्लैंड है, मांसपेशी टाइट हो गया, मांसपेशी नहीं हिलेगी। ये चीज आप दूसरे हाथ को, आप दूसरा हाथ खाली छोड़ दीजिए और अब पकड़िए दूसरे हाथ से। ये जो है ये ग्लैंड है, ये आपको छूने में रबड़ जैसा लगेगा। यह मांसपेशी टाइट है और ये आप छू के बता सकते हो। अब आप ढीला छोड़ो। इस केस में हम पाते हैं कि ये ग्लैंड बीच से शुरू होकर पूरा किनारे तक है, मतलब ये ग्रेड थ्री gynecomastia है। अब अगर आप ढीला छोड़ो, मैं आपको बताता हूं कि ये ग्रेड का क्या चक्कर है, ग्रेड वन, ग्रेड टू, ग्रेड थ्री, सब क्या है। gynecomastia को चार ग्रेड्स में बांटा जा सकता है, वन टू थ्री फोर बोल लो, चाहे one two A two B three बोल लो। ग्रेड में इसीलिए बांटा जाता है क्योंकि उसके अनुसार हम सर्जरी की प्रोसीजर प्लान करते हैं। अब ग्रेड वन में सिर्फ और सिर्फ निपल एरियोला कॉम्प्लेक्स के पीछे थोड़ा सा फुलाव होता है, वो ऐसे टेंट की तरह, कोन की तरह ऊपर की तरफ उठ जाती है। इतने से एरिया के अंदर ग्लैंड है, बाकी पूरा चेस्ट नॉर्मल है, वो होगा ग्रेड वन। ग्रेड थ्री यानी तीसरी स्टेज तब बोलेंगे जब वो बीच में से शुरू होगा, पूरा किनारे तक है। अब बीच में ये हड्डी है, इस हड्डी के ऊपर नहीं आता ग्लैंड। महिलाओं के अंदर भी ये चेस्ट की बोन के ऊपर ग्लैंड नहीं होता, जहां से पसलियां शुरू होती हैं यहां से, यहां से ब्रेस्ट ग्लैंड शुरू होता है। अगर किसी मर्द में ब्रेस्ट ग्लैंड इस पॉइंट से लेकर के और बिल्कुल साइड तक पूरा है तो वो ग्रेड थ्री ग्लैंड कहलाएगा। और ग्रेड वन और ग्रेड थ्री के बीच में वो कहीं भी है तो वो ग्रेड टू कहलाएगा। ग्रेड फोर तब कहेंगे जब वो पूरा है और उसके साथ में इतना बड़ा है कि वो पूरी तरह से नीचे लटक गया है, त्वचा इतनी एक्स्ट्रा है कि अब त्वचा को भी काटना पड़ेगा।
इस ग्रेडिंग का इम्प्लीकेशन यह है कि ग्रेड वन में लाइपोसक्शन करने की जरूरत नहीं पड़ती, सिर्फ यहाँ नीचे की तरफ एक चीरा लगाते हैं, खोलते हैं किताब की तरह, ग्लैंड को काट के बाहर निकाल लेते हैं। ग्रेड टू और ग्रेड थ्री में लाइपोसक्शन की जरूरत पड़ती है और जितना बड़ा ग्लैंड है उसके हिसाब से पूरे में इन्फिल्ट्रेशन करके एक्स्ट्रा फैट को निकालते हैं, फिर उसी तरह एक छोटा सा चीरा लगा करके ग्लैंड को बाहर निकाल लेते हैं। और ग्रेड फोर में लाइपोसक्शन की भी जरूरत पड़ती है, ग्लैंड को भी निकालना पड़ता है और जितनी एक्स्ट्रा स्किन है, अब सपोज बहुत ज़्यादा लटक गया, यहाँ तक लटक के आ गया है, तो उतनी पूरी एक्स्ट्रा स्किन निपल एरियोलर कॉम्प्लेक्स के चारों तरफ से निकाल के और उसको छोटा करने की जरूरत पड़ती है। तो ग्रेडिंग का ये मतलब हुआ कि सर्जरी दरअसल करनी क्या है, अदरवाइज ग्रेडिंग बीमारी नहीं बता रही है। देखो गाइनेकोमास्टिया बीमारी नहीं है, हमने यहाँ पे उसको ग्रेडिंग में इसीलिए क्लासीफाई किया है क्योंकि हम ये अनुमान लगा सके कि हमें सर्जरी क्या करनी है। अगर आपको गाइनेकोमास्टिया से संबंधित और कोई भी सवाल हो तो आप बेझिझक हमसे पूछना या कमेंट सेक्शन में लिखना, हम उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।